हेलो गाइस, तो आज था टेंथ MP Board का हिंदी का पेपर और इस पेपर में आपको मैं सॉल्यूशन बताने जा रहा हूँ। ये रहा पेपर का सॉल्यूशन, ये है पेपर। एंड फर्स्ट में था इसमें सूरदास, प्रवंचना, इसका ऑप्शन था धोखा, सा का ऑप्शन था शोक, द ऑप्शन में था आपका प्रशासनिक अधिकारी द्वारा, ई में था आपका चौथा बहुब्रीहि समास, ई इसमें आपका है तारकेश्वर नाथ, भोलानाथ का असली नाम। सही जोड़ियों में देखें तो पहले का था भवंत आनंद कौशल्यायन, दूसरे में है आपका अज्ञेय, तीसरे में है आपका ऋतुराज, चौथे नंबर पे है आपके वाचाल, और उसके बाद है पांचवें चौपाई छंद और छठवें में लोकोक्ति। उसके बाद सत्य असत्य देखें, पहला सत्य, दूसरा असत्य, तीसरा असत्य, चौथा सत्य, पांचवा सत्य और छठवां असत्य। फिर यहाँ देखें रिक्त स्थान में, पहले वाले में शरद, दूसरे वाले में इंदौर, तीसरे में बेल्जियम, चौथे में भानपुरा, और फिर है आपका शिव पूजन सहाय, अगले में है छः और फिर है चार। सोरठा छंद में चार चरण होते हैं। ओके, फिर आते हैं हम एक वाक्य में उत्तर पर। पहले का है भगवान शंकर का धनुष किसने तोड़ा था? श्री राम ने। कवि के अनुसार किस ऋतु की आभा अट नहीं रही थी? बसंत। फिर है उपमा के अलंकार के चार अंग, ठीक है, और फिर है रस कौन सा था? तो वीर रस। और जो शब्द सबसे कम समझ में आते हैं और जिनका उपयोग सबसे अधिक होता है उन्हें उन्हें क्या कहते हैं? वो है सभ्यता और संस्कृति, ऐसे शब्द हैं। ओके, जापान में हिरोशिमा का कौन सा बम गिरा, हिरोशिमा में कौन सा बम गिराया गया? परमाणु बम। और उसके बाद जो है आपका अब चला जाए, यह भाववाच्य है, ठीक है, ओके। इसके बाद फिर आते हैं आपके कुछ ऑप्शन, जैसे तुलसीदास की दो रचनाएं, तो जो भी आपने लिखी हो, कवितावली, रामचरितमानस, जैसे जयशंकर प्रसाद की अगर लिखें तो कामायनी, आंसू, काव्यगत विशेषताएं आपको लिखनी थी इसमें। फिर महाकाव्य, खंड काव्य के ये सब क्वेश्चन जो आपने कर दिए होंगे। फिर हम देखें रामवृक्ष बेनीपुरी की दो रचनाएं, तो मेरे हिसाब से मैं दो रचनाएं बता दे रहा हूँ आपको, चिता के फूल और गेहूं बनाम गुलाब, आपने जो भी लिखी हो। महावीर प्रसाद द्विवेदी की दो रचनाएं, मंगलहारी और सॉरी गंगा लहरी, गंगा लहरी और कुमार संभव। ओके, इसके बाद हम चलते हैं आगे। तो देखें अगले पेज पर है हमारे मुहावरे, नौ दो ग्यारह होना मतलब भाग जाना, इसका वाक्य में प्रयोग आपको करना होगा। और फिर आंखों का तारा अत्यधिक प्रिय होना, ठीक है। और फिर अगर देखें समास विग्रह किसी ने किया हो तो प्रतिदिन का होता है दिन दिन, और इसमें अव्ययीभाव समास है। और राजपुत्र का होता है राजा का पुत्र, इसमें तत्पुरुष समास है। ओके, फिर ये आपके क्वेश्चन आंसर थे जो आपने कर दिए होंगे। इस वाले में गद्यांश का शीर्षक सामाजिक समरसता बनता है, और आपका सामाजिक समरसता का क्या आधार है, इसमें होगा सामाजिक जीवन के अंतर्विरोधों को समाप्त करने का लक्ष्य ही सामाजिक समरसता का आधार है। और उसके बाद जो अगला कोई प्रश्न है इसमें सामाजिक समरसता के लिए अनिवार्य शर्त क्या है, तो उसका था ये लास्ट वाली लाइन, पारस्परिक सहयोग और समन्वय के साथ सहानुभूति तो सामाजिक समरसता के लिए अनिवार्य शर्त है। ओके, आगे चलते हैं।
अगले इसमें है, कल हमारी कुटिया में बिन पूछे कौन दाखिल हो जाते हैं, तूफान, और बाकी के क्वेश्चन को आपको बना के उसमें से लिखना होगा, ठीक है। अब आपके प्रसंग वगैरह थे, ये आपने कर दिए होंगे, ओके। ये लाउड स्पीकर का इसमें सिंपल था, भाई के विवाह के लिए सम्मिलित होने हेतु मित्र को पत्र, ये भी सिंपल था। और अगर आप विषय की बात करें अनुच्छेद लिखने की, तो विज्ञान, वरदान का अभिशाप, ये भी सिंपल है। और आंखों देखा खेल का वर्णन, ये मोस्टली लोगों ने लिखा ही होगा। तो ये आपका था आज का पेपर, बहुत ही सिंपल पेपर आया था। कुछ ही अगर किसी का गलत हुआ हो तो एक आध ही कुछ ऐसे ऑब्जेक्टिव हैं जो आपके गलत हुए होंगे। बाकी अगले पेपर के लिए आपको ऑल द बेस्ट, और यूं ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करते रहें ताकि हम और भी ऐसे वीडियोज़ आपके लिए लेके आते रहें। धन्यवाद।